मेरे पॉड़कास्ट पे आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज हम जिस्विद्वान की बात कर रहे हैं वो हैं जिग्मन्ट बमून जिग्मन्ट बमून का जन्म 1927 में पॉलेंड के एक यहुदी परिवार में हुआ था 1949 में जब नाजी सेना ने पॉलेंड पर आक्रमण कर दिया तो बमून को अपने जीवन की शुरुवात में ही पॉलेंड छोड़कर सोवियत रूस में शरण लेनी पड़ी बोमन सोवियत रूस में एक कम्यूनिस्ट बन गए उनका एक सफल सेन्य केरियर रहा दुतिय विस्वियुद में जर्मन सेना के खिलाफ अदम्य साहस दिखाने के फल स्वरूप सन 1945 में उन्हें मिलिटरी क्रॉस से सम्मानित किया गया सोवियत रूस से निकल कर इसराइल में बसने के चाहत के चलते ही सन 1950 में बोमन ने इसराइली दूतावास में कोछ चान भीन की और जिसका पता चलते ही उन्हें मिलिटरी से निकाल दिया गया सेना से निकाले जाने पर बुमन ने एहे किया और वर्सो उन्वर्सिटी में लेक्चरर बन गए सुरुवात में वे एक कमीटेड मार्क्सवादी थे लेकिन समय के साथ-साथ जैसे जैसे वे पोलेंड की कम्यूनिस सरकार की आलोचना करने लगे तो उनका माक्सवात के प्रती नजरिया भी बदलने लगा उन दिनों पॉलेंड की सत्ता में यहूदियों के खिलाफ भावनाएं विक्सित होने लगी थी यह देखकर बोमन ने कम्यूनिस पाल्टी के मिम्बर्शिप छोड़ दी और तेल अवीब इसराइल में आकर बस गए तेल अवीब के बाद इंग्लेंड शिफ्ट हो गए और यूनिवर्सिटी ओफ नीड्स में समा सास्तर पढ़ाने लगे आप सोच रहे होंगे कि ऐसा बोमन के जीवन में क्या है जो आज प्रासंगिक है 1980 और 1990 में बोमन उत्तर आधुनिक्तावाद के प्रमुख विद्वानों में से एक थे जहाँ एक और बहुत से विद्वान बता रहे थे कि उत्तर आधुनिक्ता वाद आधुनिक्ता से अलग है और उसके बाद ही शुरू होता है वही बोमन ने बताया कि आधुनिक्ता सदेव से आइस्पष्ट और द्वी अर्थी रही है एक और बोमन आधुनिक्ता को एक ऐसी सनन्चना के तोर पर देखते थे जो की मानव समाज को नियमों का पालन करने वाला बनाए उसे वरगी कृत करे तथा व्यज्यानिक्ता को इतना बढ़ावा दे कि आने वाले भविश्य का अनुमान लगाया जा सके तथा उसे नियंतरित भी किया जा सके मैक्स वेवर ने आधुनिक्ता के इन ही गुणों को उसकी ड्राइविंग फोर्सेस कहा था वहीं दूसरी और बोमन के अनुसार आधुनिक्ता के अंदर अपनी पुरानी व्यवस्थाओं परंपराओं और रितियों को उखाड कर फैंक देने का एक मूल भूत बुन भी है हो सकता है आधुनिक्ता ने जो सांस्क्रितिक, सामाजिक और आर्थिक सन्नचना इस्थापित की है कल वो ही उसे उखाड कर फैंट दे So, all that is solid melts into air बोमन के अनुसार आधुनिक्ता, वग्यानिक्ता को इतना बल न दे सकी कि किसी परिवर्तन को रुका जा सके आधुनिक्ता के ठोस से द्रव होने की इस अवस्था को बोमन ने liquid modernity बताया यानि की आधुनिक्ता अपनी liquid अवस्था में प्रवेश कर चुकी है Digital media के प्राधुर्बाओं के साथ उपभोग केवल वस्तुओं का नहीं रह गया जिसे हम छू नहीं सकते हम सूचनाओं के माध्यम से उसका भी उपभोग करते हैं सालों से मानव सब्यता मुद्रा का मतलब हातों पर महसूस होने वाले किसी कागज या सिक्के को समस्ती थी अब वह मुद्रावी वर्चुल है आभासी है बस क्रै विक्रै करने वाले उसे मानने वाले होने चाहिए बोमन की लिक्विड मॉडर्निटी भौतिक दुनिया से आभासी दुनिया के पीछे के तर्क को बताने की कोशिश करती है द्रव जब किसी समतल फर्ष पर पड़ता है तो यह तय कर पाना कठिन है कि उसकी दिशा किस तरफ होगी उसी प्रकार 21 सदी में मानव सब्यता की दिशा को दिकोट कर पाना एक कठिन कार्या है globalization और internet के कारण सब कुछ fluid यानि की तरल सा हो गया है मानव मात्र एक constant mobility के दोर में जी रहा है जहां कुछ दिनों के भीतर उसके विचार बदल जाते हैं उसके taste बदल जाते हैं और कभी-कभी सूचनाओं के दोर में उसकी पहचान पर ही doubt होने लगता है ऐसे में वह एक पहचान virtual world यानि की social media पर बना रहा है वहीं दूसरी और उसकी real world पहचान को जान पाना कठिन है बोमन कह रहे हैं कि liquid modernity के दोर में कोई order यानि की करम नहीं है यदि कोई करम है भी तो मानव सब्यता उसे पढ़ नहीं पा रही एक अनिश्चित भविश्य की और ताक्ता मानव उन सहरों की तलास में है जो उसे किसी निश्चिंतता या कहें order का अभास कराए ऐसे में दुनिया भर में उन नेताओं का अब्युदय हुआ है जो कह रहे हैं कि मैं आपको एक सुनहरे भविश्य की तरफ ले जाऊंगा बराक उबामा का स्लोगन येस वी कैन या फिर नरेंडर मोदी का स्लोगन अच्छे दिन आएंगे इस ही अनिश्चिता की तस्दीक करते हैं लिक्विड मॉडर्निटी केवल डिजिटल मीडिया से जोड़कर नहीं देखी जा सकती लेकिन लिक्विड मॉडर्निटी के दृष्य को डिजिटल मीडिया जरूर मजबूत करता है अभी इंटरनेट में और भी बहुत सारे इनोवेशन होने बाकी है बोमन की यह बातें कैसे सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक तानेवाने में फिट बैठती है यह तो भविश्य ही जानता है अगले पॉड़कास तक के लिए आप सभी का धन्यवाद